varun dhawan की film Bhediya का जब ट्रेलर आया था तो कहा जा रहा था कि film ब्लॉकबस्टर रहेगी। शानदार ट्रेलर था और लंबे समय बाद इस तरह की film आ रही थी। लोगों को इस film से उम्मीद थी। उम्मीद varun dhawan को देखकर नहीं थी, बल्कि इस film की जो टीम थी, जो राइटर्स, जो डायरेक्टर इस film से जुड़े थे, उसे देखकर लोगों ने कहा था कि film सुपरहिट होगी। लेकिन हुआ इसका उल्टा। Bhediya से जो एक्सपेक्टेशंस थी वो film एक्सपेक्टेशंस पर खरी उतरी ही नहीं। इस film में मज़ा था, एंटरटेनमेंट था, बावजूद इसके लोग थिएटर में इस film को देखने नहीं गए। इसके पीछे बताया जा रहा है कि गलती varun dhawan की ही है। varun dhawan को Bhediya film के रिलीज से पहले ही पता चल चुका था कि ये film फ्लॉप होने वाली है। उन्हें वार्न भी किया गया था कि अपनी film को अभी रिलीज मत करो, film की रिलीज डेट पोस्टपोन कर दो, नहीं तो film फ्लॉप होगी। लेकिन varun dhawan माने नहीं और उन्होंने इस film को रिलीज किया Drishyam 2 के रिलीज होने के एक हफ्ते बाद ही। ये बात मैं नहीं कह रही हूँ, ये बात खुद film क्रिटिक तरण आदर्श ने अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में कही है। तरण आदर्श जो कि film ट्रेड के अच्छे खासे जानकार है, वो समझते हैं कि कौन सी film चल पाएगी और किस film को किस टाइम पर रिलीज करना चाहिए। ऐसे में जब तरण आदर्श ने देखा कि Drishyam 2 को देखने ज़्यादा से ज़्यादा लोग जा रहे हैं और film की वेव चल गई है, लोग इस film को देखने के लिए उत्सुक है, तब तरण आदर्श ने पहले ही भांप लिया था कि इस वक्त अगर Bhediya आएगी तो इस वेव का शिकार होगी और Bhediya को कोई देखने नहीं जाएगा। तरण आदर्श ने इंटरव्यू में ये भी बताया कि उन्होंने Bhediya के रिलीज से पहले Bhediya के मेकर्स को मैसेज के थ्रू ये भी कह दिया था कि सर आपकी film पोस्टपोन कर दो क्योंकि Drishyam 2 की वेव चल रही है, ऐसे में आपकी film देखने कम लोग जाएंगे। लेकिन मेकर्स ने तरण आदर्श के इस मैसेज पर रिएक्ट नहीं किया, ना ही ध्यान दिया और उन्होंने Bhediya को रिलीज कर दी और रिलीज के बाद वही हुआ जो सोचा जा रहा था, Drishyam 2 ने लपेट लिया Bhediya को। तरण आदर्श ने इसका एग्जाम्पल ये देते हुए समझाया कि जब कश्मीर फाइल्स film आई थी तो बच्चन पांडे film पिट गई थी और बच्चन पांडे देखने कोई भी नहीं गया था, जबकि बच्चन पांडे का ट्रेलर भी एंटरटेनिंग था और film मजाकिया थी। अगर उस टाइम में कश्मीर फाइल्स नहीं चल रही होती तो शायद ज़्यादा लोग बच्चन पांडे को देखने जाते, लेकिन कश्मीर फाइल्स की ऐसी वेव आई कि वो akshay की film बच्चन पांडे को भी निगल गई और यही कुछ हुआ Bhediya के साथ भी।